Good morning everyone, welcome to exam Orbit classes. तो आज है 30 सितंबर और आज के इस सेशन में 30 सितंबर से संबंधित करंट अफेयर डिस्कस करेंगे। अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो आज का ये सेशन आप सभी के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहने वाला है। तो सबसे पहले आप सभी के लिए एक सवाल है जिसका आंसर आपको कमेंट्स बॉक्स में करना है। ताशकंद अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का आयोजन कहाँ किया जाएगा? भारत, चीन, अमेरिका या फिर उज्बेकिस्तान? इस सवाल का आंसर आपको क्लास के लास्ट में मिल जाएगा और जिनको आंसर पता है उनको कमेंट्स बॉक्स में लिखना है। तो सेशन को स्टार्ट करते हैं और आज के क्लास का पहला सवाल, किस देश ने अपनी पहली घरेलू निर्मित पनडुब्बी हाइकुन का अनावरण किया है? तो फ्रेंड्स, पनडुब्बी हाइकुन का जो अनावरण है ये ताइवान के द्वारा किया गया है। किसके द्वारा? तो याद रखेंगे ताइवान ने इस पनडुब्बी का अनावरण किया है। फ्रेंड्स, ये जो पनडुब्बी है अंग्रेजी में इसे नरवाल नाम दिया गया है, जबकि मंदारिन में इसे हाइकुन नाम दिया गया है। तो दोनों ही नाम आपको याद रखने हैं। इस नाम का जो अनुवाद है वो है समुद्री राक्षस। तो किसने इस पनडुब्बी को लॉन्च किया है? आंसर होगा ताइवान। अब डिस्कस कर लेते हैं ताइवान के बारे में। तो ताइवान के बारे में क्या-क्या याद रखेंगे? पहले तो आप लोकेशन देख लीजिए मैप में। देखिए यहाँ पर है चाइना और बगल से आपको देखने को मिल जाएगा ताइवान। ताइवान की जो राजधानी है वो है ताइपे। ताइवान की करेंसी को नया ताइवान डॉलर कहते हैं। यहाँ के वर्तमान में प्रेसिडेंट हैं साई इंग वेन, जिन्हें आप सभी पिक में देख सकते हैं। आप सभी को ज्ञात होगा कि ताइवान की गवर्नमेंट ने घोषणा की थी कि मुंबई में एक नया कार्यालय खोला जाएगा और अगर ये कार्यालय खुल जाता है तो उसके बाद दिल्ली और चेन्नई के बाद यह भारत में ताइवान का तीसरा दफ्तर होगा। इसी के साथ आपको याद रखना है कि समुद्री तूफान जिसका नाम है हाइकुई, इसने सर्वाधिक क्षति किस देश को पहुंचाई थी? ताइवान को। क्वेश्चन यहाँ से इस प्रकार से भी बन सकता है कि खबरों में रहा तूफान हाइकुई कहाँ पर आया था? तो आंसर होगा ताइवान। अब रिवीजन कर लेते हैं international latest current affair. NASA के मॉक्सी ने किस ग्रह पर सफलतापूर्वक ऑक्सीजन उत्पन्न किया है? मंगल ग्रह पर। किस देश की पहली मिस यूनिवर्स एरिका रॉबिन बनी है? तो ये पाकिस्तान की बनी है। भारत और किस देश ने इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंसिंग ब्रिज का उद्घाटन किया? तो भारत ने यूके के साथ मिलकर ये उद्घाटन किया था। किस देश ने 10 एयरबस विमान खरीदने के लिए फ्रांस के साथ एक समझौता किया है? तो फ्रांस के साथ ये समझौता हुआ है बांग्लादेश का। अगर आप लोग पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे आप सभी को क्लास का जो नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले मिल जाएगा। अगर क्लास अच्छी लग रही है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा।
अगला सवाल, महिला आरक्षण बिल को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने मंजूरी दे दी है। यह विधेयक लोकसभा में कब पारित हुआ था? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखेंगे। लोकसभा में इस विधेयक को 20 सितंबर को पारित किया गया था। तो चर्चा कर लेते हैं डिटेल से इस विधेयक के बारे में। देखिए, महिला आरक्षण बिल को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने अपनी मंजूरी दे दी है। यह विधेयक लोकसभा में 20 सितंबर को और राज्यसभा में 21 सितंबर को पारित हुआ था। ये दोनों ही डेट आपको याद रखनी है, पूछे जा सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, विधेयक दोनों सदनों से पारित होने के बाद उसे राष्ट्रपति की मंजूरी के लिए भेजा जाता है ताकि वह कानून बन सके। जैसे ही प्रेसिडेंट इस विधेयक पर हस्ताक्षर कर देते हैं तो ये कानून बन जाता है। इस विधेयक में क्या है तो देखिए, इस विधेयक के तहत महिलाओं के लिए 33% सीटें आरक्षित होंगी। महिला आरक्षण बिल का जो नया नाम दिया गया है वो है नारी शक्ति बंधन अधिनियम। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखेंगे। इस बिल को 128वें संविधान संशोधन विधेयक के तहत पेश किया गया। नए संसद भवन में पारित होने वाला यह पहला विधेयक है। तो ये तीन पॉइंट खासकर आपको याद रखने हैं। और कितने प्रतिशत आरक्षण है? 33%। पहली बार महिला आरक्षण जो विधेयक है ये 12 सितंबर 1996 को पेश किया गया था। महिला आरक्षण को ओबीसी तक विस्तारित करने की जो सिफारिश है ये किसने की थी? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे, गीता मुखर्जी समिति के द्वारा की गई थी। कब? 1996 में। पूछा जाए कि गीता मुखर्जी समिति का संबंध किससे है तो याद रखेंगे महिला आरक्षण खासकर ओबीसी से संबंधित हैं। हाल ही के सॉरी हाल ही में संयुक्त राष्ट्र महिला आंकड़ों के अनुसार महिला प्रतिनिधित्व में शीर्ष तीन देश कौन-कौन से हैं? तो फ्रेंड्स इसमें शामिल है रवांडा, क्यूबा और निकारागुआ। अगला सवाल, स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण में किस राज्य ने 100% ओडीएफ प्लस कवरेज हासिल कर लिया है? तो फ्रेंड्स ये हासिल कर लिया है उत्तर प्रदेश ने। किसने किया है? तो याद रखेंगे उत्तर प्रदेश ने। ओडीएफ प्लस क्या होता है? तो ओडीएफ प्लस गांव वह है जिसने ठोस या तरल अपशिष्ट प्रबंधन के लिए प्रभावी प्रणालियों की स्थापना के माध्यम से खुले में शौच मुक्त स्थिति हासिल कर ली है। तो याद रखेंगे कौन सा राज्य बन गया है? उत्तर प्रदेश। अब रिवीजन कर लेते हैं कुछ एक्स्ट्रा जानकारी। न्यूनतम आय की गारंटी विधेयक विधानसभा में पारित करने वाला सॉरी पारित करवाने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बना है? राजस्थान। हिंदू फोबिया के खिलाफ प्रस्ताव पास करने वाला पहला अमेरिकी राज्य कौन सा है? जॉर्जिया है। 100% विद्युतीकृत रेलवे नेटवर्क वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? तो हरियाणा है। रेशम उत्पादकों हेतु बीमा योजना शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? तो पहला राज्य बना है उत्तराखंड। अगला सवाल, बिहार राज्य का दूसरा टाइगर रिजर्व किस जिले में स्थापित किया जाएगा? तो दूसरा जो टाइगर रिजर्व होगा बिहार राज्य का, ये कैमूर में बनेगा। कहाँ पर? कैमूर।
जान लेते हैं इसके बारे में। देखिए, पश्चिमी जो चंपारण जिले में वाल्मीकि टाइगर रिजर्व के बाद दूसरा जो टाइगर रिजर्व होगा बिहार का, वो कैमूर जिले में होगा, यानी कि कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य में बनेगा। तो पहला बिहार का कौन सा है? तो वाल्मीकि टाइगर रिजर्व है। क्वेश्चन यहाँ से इस प्रकार से भी बन सकता है कि वाल्मीकि टाइगर रिजर्व किस राज्य में स्थित है, तो आप याद रखेंगे कहाँ पर है, तो ये आता है बिहार में। इसी के साथ कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पर है? तो बिहार में है। वर्तमान में यानी कि बिहार राज्य में बाघों की संख्या कितनी है? तो चौवन है। सर्वाधिक कहाँ पर है? तो आप सभी जानते हैं मध्य प्रदेश में है। राष्ट्रीय बाघ जो रिजर्व संरक्षण प्राधिकरण है, इसने इसके लिए इसे मंजूरी दे दी है। कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य बिहार का सबसे बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य है, जो कैमूर और रोहतास जिले में फैला हुआ है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ उन्यासी में की गई थी, ये भी आपको याद रखना है। अब रिवीजन कर लेते हैं। आप सभी को ज्ञात होगा कि भारत का जो चौवनवा टाइगर रिजर्व है हाल ही में घोषित किया गया है, और ये है वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व, जो कि कहाँ पर है? तो ये मध्य प्रदेश में है। गेंडों के संरक्षण के लिए राइनो टास्क फोर्स कहाँ पर गठित की जाएगी? तो बिहार में होगी। भारत का बावनवा टाइगर रिजर्व कौन सा है? रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य है। तिरपनवा tiger reserve Ranipur tiger reserve है, जो कि उत्तर प्रदेश में आता है। पलामू टाइगर रिजर्व कहाँ पर है? तो ये झारखंड में है। और रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य जो टाइगर रिजर्व है ये कहाँ पर है? तो ये राजस्थान राज्य में आता है। अगला सवाल, भारतीय रिजर्व बैंक ने इंटरनेशनल फाइनेंस कॉरपोरेशन को किस बैंक में हिस्सेदारी हासिल करने के लिए मंजूरी दे दी है? तो फ्रेंड्स, किस बैंक में हिस्सेदारी हासिल की जाएगी? फेडरल बैंक में की जाएगी। जान लेते हैं इस न्यूज़ के बारे में। देखिए, भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई ने इंटरनेशनल फाइनेंस कॉरपोरेशन को फेडरल बैंक में 9.7% हिस्सेदारी हासिल करने की मंजूरी दे दी है। फेडरल बैंक लिमिटेड एक भारतीय निजी क्षेत्र का बैंक है जिसका मुख्यालय कोची में है। ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन यहाँ से बनेगा कि फेडरल बैंक का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर है? तो कोची केरल में है। रिजर्व बैंक की अगर बात की जाए तो इसकी स्थापना 1 अप्रैल 1935 में होती है, आरबीआई अधिनियम 1934 के तहत। उन्नीस सौ उनचास में राष्ट्रीयकरण किया जाता है आरबीआई का। मुख्यालय मुंबई में है। भारतीय रिजर्व बैंक के पहले गवर्नर थे सर ओसबोर्न, पहले भारतीय गवर्नर सी डी देशमुख और वर्तमान में 25वें गवर्नर कौन है? तो शक्तिकांत दास हैं। Next question, Indo Latin America सांस्कृतिक महोत्सव के चौथे संस्करण का जो आयोजन है ये कहाँ पर किया जा रहा है? तो फ्रेंड, चौथा संस्करण आयोजित हो रहा है दिल्ली में। कहाँ पर? दिल्ली में। देखिए, यह उत्सव कोलंबिया, इक्वाडोर और चिली के कलाकारों को अपनी प्रतिभा और सांस्कृतिक विरासत का प्रदर्शन करने के लिए एक साथ लाता है।
इस दो दिवसीय सांस्कृतिक कार्यक्रम में कोलंबिया, इक्वाडोर और चिली के कुल चौंतीस कलाकार सक्रिय रूप से भाग ले रहे हैं। तो आपसे पूछा जा सकता है इन देशों के बारे में, तो याद रखेंगे किस किस ने भाग लिया, कोलंबिया, इक्वाडोर और चिली। अगला सवाल, टाटा एडवांस सिस्टम के चेयरमैन कौन बने हैं? तो टाटा एडवांस सिस्टम के जो चेयरमैन बन गए हैं इनका नाम है बनमाली अग्रवाल। बनमाली जो अग्रवाल हैं इन्होंने किसका स्थान लिया है? तो इन्होंने लिया है विजय सिंह का स्थान। देखिए, Tata advance system limited Tata समूह की मूल कंपनी टाटा सन्स की रणनीतिक एरोस्पेस और रक्षा शाखा के रूप में काम करती है। रिवीजन कर लेते हैं कुछ महत्वपूर्ण नियुक्तियों के बारे में। नीरज मित्र सॉरी नीरज मित्तल आप सभी को याद होगा, दूरसंचार विभाग के सचिव के रूप में इन्होंने कार्यभार संभाल लिया है, जिन्हें आप सभी पिक में देख सकते हैं। Credit card company Master India के नए चेयरपर्सन कौन बने हैं? तो इनका नाम है रजनीश कुमार, जिन्हें आप सभी पिक में देख सकते हैं। पूर्व सीजीआई यानी कि एन वी रमन्ना को इंटरनेशनल मीडिएटर पैनल के सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया है। इसके अलावा याद रखेंगे कि केंद्र ने आर दुरई स्वामी को एलआईसी के प्रबंध निर्देशक के रूप में नियुक्त किया है। अगला सवाल, नई दिल्ली में आकांक्षी ब्लॉकों के लिए संकल्प सप्ताह कार्यक्रम की शुरुआत कौन करेगा? तो संकल्प सप्ताह कार्यक्रम की शुरुआत की जाएगी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। कहाँ पर? तो नई दिल्ली में की जाएगी। देखिए, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी 30 सितंबर को नई दिल्ली में देश के आकांक्षी ब्लॉकों के लिए संकल्प सप्ताह नामक कार्यक्रम का शुभारंभ करेंगे। इस कार्यक्रम का उद्घाटन भारत मंडपम में किया जाएगा, जहां देश भर से आए लगभग तीन हजार पंचायत और ब्लॉक स्तर के जनप्रतिनिधि शामिल होंगे। संकल्प सप्ताह आकांक्षी ब्लॉक कार्यक्रम के प्रभावी क्रियान्वयन से जुड़ा हुआ है। गुजरात विधानसभा के डिजिटल हाउस का उद्घाटन किसने किया था? तो याद रखेंगे राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा किया गया था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने दुनिया के सबसे लंबे रेलवे प्लेटफॉर्म का उद्घाटन कहाँ पर किया था? तो ये कर्नाटक में किया गया था। और इसी के साथ याद रखेंगे कि एशिया की सबसे बड़ी जो हेलीकॉप्टर फैक्ट्री है, इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने तुमकुरु यानी कि कर्नाटक में किया था। और ये फैक्ट्री किसने स्थापित की है? हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड। अगला सवाल, एशियाई खेलों में महिला एकल टेबल टेनिस प्रतियोगिता के क्वार्टर फाइनल में पहुंचने वाली पहली भारतीय कौन बनी है? तो पहली भारतीय बनी है मनिका बत्रा, जिन्हें आप सभी पिक में देख सकते हैं। क्वेश्चन याद रखेंगे, इस प्रकार से भी पूछा जा सकता है कि मनिका बत्रा का संबंध किस खेल से है, तो याद रखेंगे टेबल टेनिस से इनका संबंध है।
अब रिवीजन कर लेते हैं कल के सेशन का कि कल हम लोगों ने क्या-क्या पढ़ा था। तो ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2023 में भारत किस स्थान पर रहा है? तो भारत रहा है 40वें स्थान पर। किस देश ने परमाणु हथियार के हथियारों के तेज विकास की नीति को अब अपने संविधान में शामिल कर लिया है? तो आंसर होगा उत्तर कोरिया। एम एस स्वामीनाथन का निधन हो गया है। वह किस क्षेत्र के प्रसिद्ध व्यक्ति थे? तो ये कृषि वैज्ञानिक थे। निम्न में से कौन सा देश लिथियम ट्रायंगल के रूप में नहीं जाना जाता है? तो लिथियम ट्रायंगल में शामिल है अर्जेंटीना, चिली, बोलिविया, जबकि भारत इसमें शामिल नहीं है। पहली बार ग्रीन अमोनिया का आयात वी ओ चिदम्बरनार बंदरगाह के माध्यम से किया गया। यह बंदरगाह कहाँ पर स्थित है? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे यह बंदरगाह आता है तमिलनाडु में। इंटेल इंडिया के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इनका नाम है गोकुल सुब्रमण्यम, जिन्हें आप सभी पिक में देख सकते हैं। टाइम्स हायर एजुकेशन द्वारा घोषित वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2024 में भारत का कौन सा संस्थान शीर्ष पर है? तो भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलोर शीर्ष पर है। Media research users council India के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो उनका नाम है शैलेश गुप्ता, जो कि अध्यक्ष बने हैं, और उपाध्यक्ष बने हैं शशांक श्रीवास्तव। जीएसटी सहाय इनवॉइस फाइनेंसिंग लॉन्च प्लेटफॉर्म किसके द्वारा लॉन्च किया जाएगा? तो फ्रेंड्स इसकी लॉन्चिंग होगी सिडबी के द्वारा। भारतीय भाषा उत्सव कार्यक्रम किस शहर में आयोजित किया जा रहा है? तो इस कार्यक्रम का आयोजन लखनऊ यानी कि उत्तर प्रदेश में किया गया। पीएम मोदी ने गुजरात में किस स्थान पर एफएम रिले स्टेशन की आधारशिला रखी? दाहोद में रखी गई, दाहोद यानी कि गुजरात में। तो ये था कल का करंट अफेयर। अगर डिटेल से जानना है तो एक बार कल की क्लास ज़रूर देख लीजिएगा। अब डिस्कस कर लेते हैं टॉप टेन Statick GK क्वेश्चन। संसार का सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? प्रशांत महासागर। सांची के स्तूप का निर्माण किसने करवाया? अशोक ने। विश्व एड्स दिवस कब मनाते हैं? एक दिसंबर को। नंद वंश का अंतिम शासक कौन था? घनानंद। पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह कौन सा है? तो चंद्रमा है। शक संवत किसने चलाया था? तो ये कनिष्क ने चलाया था। दूध में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? कैल्शियम। गीतांजलि की रचना किसने की? रविंद्रनाथ टैगोर ने। भारत सरकार ने देश की किस नदी को राष्ट्रीय नदी घोषित किया है? गंगा। भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी कौन होता है? तो अटॉर्नी जनरल होता है।
कल के सेशन में आपसे कुछ सवाल पूछे गए थे जिनके आंसर देख लेते हैं। भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर ने किस मंदिर को प्राकृतिक आपदा से बचाने के लिए भूकंप मापी स्टेशन स्थापित किया है? तो सही आंसर था ऑप्शन ए, श्री राम मंदिर अयोध्या में। प्रेमिला मलिक किस राज्य की विधानसभा की पहली महिला स्पीकर बनी है? तो इसका सही आंसर था ऑप्शन बी, उड़ीसा। निम्नलिखित में से कौन सी नदी प्रारंभ में अरुण नदी के नाम से जानी जाती है? तो इसका सही आंसर था ऑप्शन ए, कोशी नदी। महात्मा गांधी द्वारा डांडी समुद्र तट पर नमक कानून का उल्लंघन कब किया गया था? 6 अप्रैल 1930। राइट आंसर ऑप्शन बी। अब आप सभी के लिए सवाल हैं जिनके आंसर आपको कमेंट्स बॉक्स में करने हैं। पहला सवाल है कि नैसकॉम का उपाध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? पी के सिन्हा, सैयद अकबरुद्दीन, राजेश नाम्बियार, सिंधु गंगाधरन। अगला सवाल, ट्रांसजेंडर प्राइड वॉक पहली बार कहाँ आयोजित की गई? जयपुर, लखनऊ, चेन्नई या फिर पुणे? किस लौह अयस्क में सर्वाधिक लोहा मिलता है? मैग्नेटाइट, हेमेटाइट, लाइमोनाइट या फिर साइडोनाइट। भोपाल गैस त्रासदी के लिए उत्तरदायी प्रमुख प्रदूषक कौन सा है? Methyl, methyl isocyanate, bromine, chlorofluorocarbon या फिर क्लोरीन। तो फ्रेंड्स, इन सभी के आंसर आपको कमेंट्स बॉक्स में करने हैं। आज का ये सेशन आपको कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर क्लास अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। इस क्लास की पीडीएफ बाद में आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। टेलीग्राम पर जाकर एग्जाम ऑर्बिट क्लासेस से लोगो आपको दिखाई देगा, तो जिसने भी टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि पीडीएफ के अलावा करंट से संबंधित जो भी अपडेट होता है वो ईजिली आपको टेलीग्राम पर मिल जाता है। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।